नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों SSC GD का लाखों छात्र इंतजार कर रहे थे, आखिरकार दोस्तों इसका वैकेंसी कब आएगा। तो दोस्तों इसका वैकेंसी आने वाला है, हमने ऑलरेडी दो दिन तीन दिन पहले वीडियो बना के बता दिया है। लेकिन देखिए बहुत सारे छात्रों का दोस्तों यकीन नहीं हो रहा था, होते हैं ऐसे छात्र जिनको यकीन नहीं होता है। तो दोस्तों देखिए उनके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर ही दिखा देता हूँ कि वैकेंसी आ रही है कि नहीं आ रही है, उसके बाद तो संपूर्ण आपको डिटेल्स बताऊंगा।
देखिए दोस्तों हमने एसएससी का ऑफिशियल जो है वेबसाइट ओपन कर रखा है, तो आप लोग भी खुद भी चेक कर सकते हो जिनको यकीन नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ना दोस्तों कैलेंडर, ठीक है, ये कैलेंडर वाला सेक्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपको पीडीएफ ये आपको डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर तमाम जो पीडीएफ डाउनलोड हुआ है, तमाम एसएससी का जितना भी एग्जाम आने वाला है दोस्तों 2022 से लेकर 23 में होने वाला है ना, सभी का यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है, ऑलरेडी हमने ये बता दिया है। तो नीचे जैसे ही दोस्तों आप लोग आइएगा तो देखिए चौदह नंबर वाले पर आप ध्यान से गौर कीजिएगा दोस्तों, constable GD in central armed police force में, यानी SSC GD में दोस्तों यहाँ पर डेट दिया गया है 10/12/2022 को नोटिफिकेशन आएगा, लास्ट डेट इतना है। और जो पेपर होगा ना आपका एग्जाम, यहाँ पर देखिए मार्च अप्रैल 2023 में होगा। तो ये देख लीजिए दोस्तों, आप लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि कब आने वाला है कि नहीं आने वाला है, तो डेट मैंने आपको दिखा दिया। अब पोस्ट का आप लोग बोलिएगा कि कितना पोस्ट, अस्सी हज़ार साठ हज़ार कहाँ जिक्र किया गया है। देखिए बस वो दोस्तों मैं अपने तरफ से बता रहा हूँ, लेकिन वैकेंसी याद रखिएगा साठ हज़ार प्लस ही पोस्ट पर आने वाला है, सात से अस्सी हज़ार, ठीक है। तो ये दोस्तों आप लोग खुद भी देख सकते हो।
देखिए दोस्तों हमने आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जो एसएससी का ऑफिशियल कैलेंडर है वो भी आपको दिखा दिया। अब डिटेल्स बताते हैं दोस्तों कि देखिए इसका सिलेक्शन कितने नंबर पर होता है, कटअप मतलब प्री का जो कटअप है ना कैसे जाता है वो भी हम बताएंगे। इसके अलावा दोस्तों पोस्ट कैसे प्रेफरेंस करना है, मतलब सारा ए टू जेड जानकारी देंगे दोस्तों, कब से आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना, अभी से तैयारी कैसे करनी है, तो फुल आपका दोस्तों जो, जो प्लान है ना अभी से पढ़ाई करने का, तो आप लोग देख लीजिए। देखिए दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर कितना पोस्ट होगा, पिछला बार दोस्तों जो वैकेंसी आई थी उसमें कितना पोस्ट था, देखिए उसमें दोस्तों लगभग लगभग छब्बीस हज़ार के आसपास पोस्ट था। छब्बीस हज़ार बहुत कम दोस्तों, SSC GD के इतिहास में अगर देखा जाए ना इतना कम वैकेंसी कभी नहीं आया। कारण क्या था ना दोस्तों, तो देखिए कारण था सीआरपीएफ का दोस्तों वैकेंसी की अगर बात करें ना तो एक भी वैकेंसी नहीं आया था, जबकि हमेशा दोस्तों जो बात करें ना सबसे ज़्यादा सीआरपीएफ की ही वैकेंसी आपको देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इसमें सीआरपीएफ में वैकेंसी छब्बीस हज़ार था, सीआरपीएफ को छोड़ देता, तो इस कारण दोस्तों वैकेंसी आपको नहीं देखने को मिला है, ठीक है। देखिए दोस्तों जीरो वैकेंसी था इसलिए आपको छब्बीस हज़ार। देखिए सबसे ज़्यादा अगर वैकेंसी किसी में आता है ना तो सीआरपीएफ में ही आता है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसी में देखने को मिलता है, लेकिन इस बार वैकेंसी नहीं था। लेकिन दोस्तों सीआरपीएफ में अच्छा खासा लगभग लगभग बोले तो तीस हज़ार से लेके दोस्तों चालीस हज़ार के बीच में सीट खाली है, ठीक है, तीस से चालीस हज़ार सीट खाली है। तो ये दोस्तों नया जो वैकेंसी आएगा उसमें ऐड होगा। तो मुझे जहाँ तक लगता है वैकेंसी कितना आ सकता है, देखिए जो वैकेंसी है दोस्तों साठ हज़ार से लेके अस्सी हज़ार के बीच में आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा। बहुत सारे बच्चों के यकीन नहीं होगा सर एक्चुअली में इतना वैकेंसी आएगा। देखिए जो छब्बीस हज़ार पहले जो वैकेंसी आया था ना उसमें लगभग लगभग दोस्तों मैं बता दूं जिसको नहीं पता है फिफ्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है, इतना वैकेंसी उस टाइम आया था। लेकिन दोस्तों पिछला बार सीआरपीएफ का जैसा मैंने बताया नहीं आया, तो दोस्तों साठ से अस्सी हज़ार वैकेंसी आपको कितना देखने को मिलेगा। के के मतलब दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि हज़ार होता है, ठीक है। तो साठ से अस्सी हज़ार वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अप्लाई कब से होगा डेट देख लीजिए दोस्तों, दस दिसंबर से आपका अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, दस दिसंबर 2022 से। अभी आपके पास कितना समय है दोस्तों अप्लाई में, समझ लीजिए, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, मान के चलो आपको साढ़े चार महीने के पास समय है, ठीक है। तो साढ़े चार महीने आपके समय, मैं पहले इसलिए वीडियो बना के बता रहा हूँ ताकि आप अभी से प्रिपरेशन करें, कैसे करना मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है। लास्ट डेट दोस्तों उन्नीस जनवरी तक रहने वाला है दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। एग्जाम इसका ऑलरेडी दिया गया है, मार्च अप्रैल में एग्जाम होगा, तो आपके पास कितना समय है, नौ महीने ज़्यादा से ज़्यादा समय बचा हुआ है। नौ महीने दोस्तों अपने तैयारी को, नाइन मंथ, नाइन मंथ दोस्तों आपके पास समय बचा हुआ है अपने तैयारी को दोस्तों कैसे आप, मतलब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट के क्या होता है ना, ऑलरेडी एक साल दो साल से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन दोस्तों कोई एग्जाम निकलता नहीं है। कारण क्या है कि दोस्तों रेगुलर वो पढ़ाई नहीं कर पाते। तो भैया रेगुलर अगर आप पढ़ाई में फोकस करते हैं डेली दोस्तों, आप कम से कम अभी से चार से पाँच घंटे दोस्तों मात्र आज से स्टडी पर ध्यान देते हैं। मैं बताऊंगा कैसे पढ़ने आएंगे, सारा कुछ आगे बताऊंगा। तो चार से पाँच घंटे कम से कम मिनिमम आपको स्टार्ट कर देने हैं, ठीक है। देखिए फी का रुपये लगता है दोस्तों, सौ रुपये लगता है। इसमें दोस्तों एज में बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन था, तीन दिन पहले हमने वीडियो बनाया था। देखिए एज क्या होता है जनरल के लिए हमें बता रहा हूँ, ठीक है, अठारह से तेईस साल मांगता है जनरल कैंडिडेट के लिए। ओबीसी है तो तीन साल का छूट हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा अठारह सौ दोस्तों छब्बीस, ठीक है। और एस सी एस टी को पाँच साल का छूट मिलता है तो अट्ठाईस हो जाएगा दोस्तों, वो ध्यान रखिएगा अठारह से अट्ठाईस, ठीक है। तो ये दोस्तों छूट मिलता है। हाइट के दोस्तों अगर हम बात करें तो आगे मैं बताऊंगा, वैसे देखिए हाइट में भी कंफ्यूजन था, वन सेवेंटी सेंटीमीटर आपका हाइट भी मांगता है, ठीक है। पहले सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं। इसके लिए टेंथ पास आप हैं किसी भी दोस्तों, किसी भी मान्यता पास बोर्ड से टेंथ पास है तो अप्लाई कर सकते हो। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया जॉब होने वाला है, ठीक है। देखिए सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस में आपका रिटन एग्जाम होता है। तो बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर हो सकता है क्या फिजिकल पहले हो जाए, इस बार नहीं, फिजिकल पहले नहीं होगा, हमेशा की तरह जैसे चलता आया है, पहले आपका पेपर होगा, रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद ही आपका फिजिकल होगा, ठीक है। लास्ट में उसके बाद मेडिकल और डीबी होता है, ठीक है। देखिए रिटन सिलेबस समझ लीजिएगा, हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का तो सौ क्वेश्चन, सौ नंबर का डेढ़ घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। निगेटिव की बात करें दोस्तों तो जीरो पॉइंट टू फाइव। पहले क्या होता था ना, ये छब्बीस हज़ार वैकेंसी से पहले निगेटिव मार्किंग नहीं होता था। निगेटिव मार्किंग अगर नहीं होता था दोस्तों कटअप जो था ना करीब करीब दोस्तों अस्सी के आसपास चल जाता था, हिंदी जहाँ पर बोला जाता है वो सब राज्यों में, जैसे यूपी, बिहार, हरियाणा, राजस्थान, ठीक, उत्तराखंड, इधर दोस्तों कटअप ज़्यादा ज़्यादा था। लेकिन निगेटिव मार्किंग से दोस्तों ये देखने को मिला है कटअप बहुत कम गिर गया है, मतलब दोस्तों सत्तर, सत्तर के आसपास कटअप देखने को मिल रहा है, ठीक है, इस बार का, ठीक है। देखिए तो कटअप का दोस्तों निगेटिव से बहुत असर पड़ता है, ठीक है, उसके बाद नॉर्मलाइजेशन वगैरह होता ही है, आपको भी पता होगा। यहाँ पर देखिए रीजनिंग से 25 क्वेश्चन रहते हैं, मैथ से दोस्तों 25 क्वेश्चन, जीके जीएस से 25 क्वेश्चन और हिंदी और इंग्लिश ऑप्शनल होता है उससे 25 क्वेश्चन। मतलब हिंदी करना है तो हिंदी कीजिए, इंग्लिश करना है तो इंग्लिश कीजिए, ऑप्शनल होता है दोनों में से, ठीक है। तो ज़्यादातर बच्चे हिंदी करते हैं, जो इंग्लिश मीडियम से इंग्लिश करते हैं, ठीक है।
देखिए तो देखिए दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ, एक बार आप प्रीवियस पेपर जरूर देख लेना, ठीक है। हिंदी बहुत आसान आता है, कारण दोस्तों इसलिए मैं बता रहा हूँ, अगर आप इंग्लिश करने वाले स्टूडेंट हैं, अगर हिंदी का पेपर देख लेना, हिंदी बहुत आसान आता है। अगर इंग्लिश में आप मान के चलो आप 20 करते हो या 18 से 20 करते हो इंग्लिश में, ठीक है, तो हिंदी में मुझे लगता है दोस्तों कोई भी विद्यार्थी आराम से दोस्तों 20 प्लस करेगा। एक बार आप जरूर प्रीवियस ईयर का 4-5 आपसे देख लेना, ताकि आपको पता लगे कि भैया हिंदी कैसा है, तो वो आप लोगों को देख लेना है, ठीक है। नहीं तो आपकी मर्जी है हिंदी या इंग्लिश जो करना चाहते हो। यहाँ पर सबसे पहले रनिंग की बात करें तो 5 किलोमीटर 24 मिनट मेल कैंडिडेट के लिए होता है, फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर 1600 मीटर 8.5 मिनट का होता है। हाइट 170 मेल का, फीमेल का 157, चेस्ट 80 से 85 ओनली मेल का। इसमें बहुत सारे छात्र मिल वो पूछ रहे थे कि सर हाइट में छूट मिलता है। देखिए हाइट में छूट नहीं मिलता, हाइट में छूट किनको मिलेगा, जो पहाड़ी क्षेत्र से हैं, गोरखा वगैरह है, ठीक है, उनको मिलता है, जो नॉर्थ ईस्ट के बच्चे आते हैं, ठीक है। जनरली इधर के बच्चों का छूट नहीं मिलता, ये भी ध्यान रखिएगा। हाइट वगैरह में कोई छूट नहीं मिलता। सैलरी 21,700 से लेके 69,100 मिलता है। स्टार्टिंग सैलरी 30,000 के आसपास आपको मिलेगा। 21,700 का बेसिक हो गया दोस्तों। उसके अलावा जो तमाम अलाउंसेस मिलते हैं और किस में आपको ड्यूटी होता है, देखिए इसमें क्या क्या होता है ना, देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जिसका ऑल इंडिया पर कटअप जाता है दोस्तों, ठीक है। एक एनआईए होता है, एसएसएफ होता है दोस्तों, जो दोनों का ऑल इंडिया पर कटअप जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब cut off state by state नहीं जाता, तो कम से कम दोनों का दोस्तों अगर आप 90 प्लस लाते हो तभी चांस बनता है, ठीक है, इससे कम पे दोनों का चांस नहीं बनता। सबसे अच्छा पोस्ट प्रेफरेंस जैसे मैंने बताया ना, सीआईएसएफ होता है, सबसे ज़्यादा बच्चे इसी में अप्लाई करते हैं सीआईएसएफ में, ठीक है। सीआईएसएफ में जान का जोखिम कम होता है क्योंकि मेट्रो एयरपोर्ट पर ड्यूटी मिलता है, ठीक है। बड़े बड़े जो कारखाने हैं दोस्तों, ठीक है, उसमें आपको ड्यूटी मिलता है। सीआरपीएफ का कटअप सबसे ज़्यादा जाता है जो वो दोनों छोड़ के, सीआईएसएफ हो गया, आसाम राइफल हो गया, ठीक है। तो ऐसे ऐसे तो पोस्ट होता है। तो अब पोस्ट के मैं अलग से ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, आगे बताने से कोई फायदा नहीं। अब मैं जो बताता हूँ दोस्तों प्रिपरेशन आपको क्या करना है। देखिए जो आपको कमजोरी हो ना दोस्तों, तो वो सबसे पहले आपको फोकस करना है। देखिए सबसे पहले हिंदी वाले बच्चे, अगर आप हिंदी करते हैं तो हिंदी में आसानी से 20 प्लस नंबर लाइएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो हिंदी नहीं पढ़ना अभी। रीजनिंग दोस्तों एकदम आसान आता है, पूछिए मत, इसमें भी 20 प्लस आसानी से नंबर लाइएगा। ये दोनों सेक्शन में दोस्तों आप लोगों को मिनिमम 40 नंबर तो इसी से आ जाएगा, ठीक है। बच गया जीके जीए और मैथ। मैथ दोस्तों अभी से फोकस कीजिए। टारगेट क्या रखना है ना मैथ में, मैथ में कोई देखिए क्या पूछता है, मैथ में ज़्यादातर दोस्तों परसेंटेज हो गया, एवरेज हो गया, ठीक है, टाइम एंड वर्क हो गया, मतलब यही सब क्वेश्चन पूछता है। एडवांस तो रहता नहीं है, बस दोस्तों एकदम आसान आसान क्वेश्चन रहता है। प्रैक्टिस सेट दोस्तों आप लोगों को ले लेना है, प्रैक्टिस सेट कीजिएगा, आसानी से सफलता आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यही सब दोस्तों आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो मैथ में अभी से फोकस करना है। सबसे ज़्यादा समय अगर जैसे मैंने बताया 4 से 5 घंटा आपको पढ़ने हैं ना, तो मैथ में 2 घंटा दीजिएगा दोस्तों, ठीक है।
ऐसा आपको मैथ बनाना है, कम से कम 20 नंबर आसानी से मैथ में ले ले, ठीक है। बच गया दोस्तों जी के जी, इसको मैं समुद्र बोलता हूँ, कितना भी पढ़ लो ना तो दोस्तों खत्म होने वाला नहीं है, करंट अफेयर भी आ जाता है इसमें, समझ लीजिए। इसमें अगर दोस्तों क्या लगाते हैं, 15 नंबर भी लाते हैं ना तो टोटल कितना हो जाता है, ठीक है, 75 हो जाता है। 75 अगर आप लाते हो दोस्तों नंबर तो कहीं भी दोस्तों रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, ये नहीं कि रिजल्ट नहीं आएगा, ठीक है। 75 पर कहीं भी इंडिया का रहने वाला हो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है, रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा अगर मेरिट बनाना चाहते हैं तो 2-4 नंबर एक्स्ट्रा लाना होगा, और निगेटिव मार्किंग भी दोस्तों है तो निगेटिव मार्किंग नहीं करना होगा। देखिए जैसे मैंने बताया हिंदी में दोस्तों कोशिश क्या करना है, 20 प्लस ही करने का, तो 22 भी कीजिएगा, 23 भी करिएगा। रीजनिंग में 25 में 25 बच्चे कर देते हैं, लेकिन मैं एक दो छोड़ देता हूँ। तो इसी में 75 से ज़्यादा अगर लाइएगा तो मेरिट बन जाएगा दोस्तों, ठीक है। जनरली बच्चे क्या करते हैं, 65-70 के बीच सभी का स्कोर होता है, ठीक है। 75 प्लस लाइएगा। देखिए कटअप में मैं सबसे पहले बता देता हूँ, मैं सबसे पहले देखिए मैं कटअप ही दिखा देता हूँ, ठीक है। कटअप हर राज्य का अलग अलग क्या क्या था, ठीक है।
दोस्तों ये मैं कटअप आपको दिखा देता हूँ, ये बिहार का कटअप है दोस्तों, मेल कैंडिडेट का, फीमेल का कम जाता है। देखिए कटअप दोस्तों जो फाइनल मेरिट बनता है ना, आपको चॉइस के अनुसार से बढ़ता है। क्या आपने फर्स्ट पर प्रेफरेंस क्या रखा है, सी आई सब रखा है, C R P F, I T B P क्या रखा है, उसके अकॉर्डिंग बनता है। तो ये दोस्तों जो है ना, ये दोस्तों एग्जाम के बाद का कटअप है, फाइनल मेरिट का नहीं, ये भी ध्यान रखिएगा। जनरल डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें एस टी कैंडिडेट का दोस्तों, तो बासठ पर सिलेक्शन हुआ है मेल का बिहार का, ठीक है। नक्सल प्रभावित डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें ना दोस्तों, तो एस टी का फिफ्टी नाइन पर हुआ है। देखिए यहाँ पर ओबीसी की बात करें, जनरल डिस्ट्रिक्ट का इकसठ पर हुआ है, ठीक है। फाइनल कटअप दोस्तों बढ़ सकता है, जाहिर सी बात है सिक्सटी फाइव प्लस चल जाएगा, ठीक है। तो ये बिहार का खुद भी देख सकते हो आप, मेल कैंडिडेट का। छत्तीसगढ़ को हो गया, खुद दिल्ली का देखना है तो दिल्ली का देख लीजिए, चालीस साठ बीस ऐसे ऐसे है दिल्ली का, ठीक है। गुजरात का कम जाता है क्योंकि कंपटीशन कम होता है, तो गुजरात में आप लोग बहुत कम देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। हरियाणा का देखिए, हरियाणा का ज़्यादा जाता है, बच्चे ज़्यादा यहाँ पर जीडी में जाते हैं। हरियाणा की अगर जनरल डिस्ट्रिक्ट ई डब्ल्यू एस की बात करें ना तो इकसठ पॉइंट वन नाइन गया था। देखिए एस सी का दो सौ संतावन हो गया, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का तो मात्र बीस ही चला गया है। हरियाणा में दोस्तों ओबीसी की बात करें, जनरल डिस्ट्रिक्ट का बासठ है और दोस्तों अनरिजर्व का जनरल का तिरसठ पॉइंट फाइव फाइव है। तो ये हरियाणा का हो गया। हिमाचल का भी देख सकते हो आप लोग। देखिए कुल मिला के कहने का मतलब क्या है ना, अगर आप देखो बिहार के हैं, यूपी के हैं, हरियाणा के हैं, राजस्थान के हैं, उत्तराखंड के हैं, ये सब राज्यों में दोस्तों आप ओबीसी के मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ओबीसी का आपको कोशिश करना है सत्तर प्लस नंबर लाने का, कम से कम पचहत्तर प्लस भी लाइएगा, ठीक है। बाकी जो दूसरे हिंदी भाषा वाले राज्य हो गया, जैसे मध्य प्रदेश हो गया, दिल्ली हो गया दोस्तों, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये इन लोगों का कट ऑफ कम जाता है, पैंसठ प्लस लाइए, बाकी का तो साठ प्लस पे सिलेक्शन हो जाता है। तो वो डिटेल्स में आगे बता दूंगा कभी वीडियो में दोस्तों।
देखिए दोस्तों कटअप भी आपने देख लिया, तो यही बता रहा हूँ दोस्तों कटअप क्या जाता है। मोबाइल की स्क्रीन पे मैंने आपको कटअप भी बता दिया, तो कटअप उसके अनुसार दोस्तों आपको तैयारी करनी है। सबसे ज़्यादा कटअप आपको कहाँ के देखने को मिला, जहाँ पे हिंदी बोला जाता है, यूपी, बिहार, हरियाणा, ये सब राज्यों में, राजस्थान में कंपटीशन ज़्यादा है, यहाँ पर ज़्यादा बच्चे हैं तो कटअप यहाँ पर जाता है। फाइनल मेरिट का कटअप दोस्तों इस साल का अभी नहीं आया, इसलिए हमने नहीं बताया, मेरिट आने वाला है, ठीक है। इसका स्टेट वाइज कटअप जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। बस इस वीडियो को मैंने बताने का मकसद यह था कि आप लोगों को यकीन नहीं था तो हमने एसएससी का ऑफिशियल कैलेंडर भी दिखा दिया कि वैकेंसी आने वाली है और दोस्तों प्रिपरेशन भी बता दिया कि डेली आप यहाँ से चार से पाँच घंटा दीजिए, मैथ में दो घंटे कम से कम आपको देने हैं, ठीक है। कोई सवाल बचा है दोस्तों तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा, जी जान लगा के मेहनत स्टार्ट कर देना है दोस्तों, ठीक है। और फिजिकल फिटनेस भी आपको थोड़ा सा ठीक लगना है, रखना है, ठीक है। ये नहीं कि खाने में मतलब इतना खा रहे हैं ना दबा के खा रहे हैं भैया, वजन बढ़ा कर सौ किलो नब्बे किलो कर दिए, नहीं भैया आसानी से आराम से खाइए, मतलब जो पौष्टिक आहार है वो खाइए, ठीक है। तेला तेल मसाला वगैरह मत खाइए, तला भुना, ठीक है। और फिजिकल थोड़ा सा हो सकता है तो कभी कभी रनिंग भी कीजिए, क्योंकि उस टाइम अचानक रनिंग करना पड़ेगा तो मुश्किल होता है, तो थोड़ा बहुत रनिंग भी कर सकते हैं डेली डेली। बस दोस्तों यही आपको बताना था, कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा। नए लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, जाकर फॉलो कर लीजिएगा। अगर कोई सवाल पूछना तो डायरेक्ट वहाँ पर भी पूछ सकते हो आप लोग। डेली दोस्तों नोटिफिकेशन का लेटेस्ट वहाँ पर दोस्तों अपडेट दिया जाता है, तो और जाकर टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर दोस्तों चेक कीजिएगा। धन्यवाद।